दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं Redmi K50i का FRP bypass करने का तरीका। बैक साइड में आप देख सकते हैं Redmi की ब्रांडिंग है, मॉडल नंबर मैंने आपको बता दिया, मॉडल नंबर है Redmi K50i। Okay, video को ध्यान से देखिएगा। अगर आप Redmi K50i use कर रहे हैं और आपकी डिवाइस FRP lock है यानी कि गूगल अकाउंट लॉक है, तो मेरी इस वीडियो को देखने के बाद withoutpc without laptop बिल्कुल फ्री में घर बैठे बैठे आप अपने Redmi K50i का FRP यानी कि गूगल अकाउंट bypass कर पाएंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सौरभ और आप देख रहे हैं Perfect Mobile Solution. एक चीज बता दूं दोस्तों, ये जो मेथड मैं आपको बताने जा रहा हूं, इस मेथड से आप Redmi के उन सारे डिवाइसेस का FRP bypass कर पाएंगे जिनका सॉफ्टवेयर MIUI 13 से अप टू डेट है। ओके, तो चलिए दोस्तों जल्दी से मैं आपको कंफर्म कर देता हूं कि मेरे पास ये जो डिवाइस है Redmi K50i, ये पूरी तरह से FRP lock है यानी कि गूगल अकाउंट लॉक है। तो इसके लिए मैं सिंपल इस एरो पे क्लिक करूंगा, नीचे से नेक्स्ट करूंगा, वंस अगेन नेक्स्ट करेंगे। ओके, ये बॉक्स है तो इस बॉक्स को चेक करेंगे, उसके बाद नेक्स्ट करेंगे। यहां से सिंपल स्किप this step, उसके बाद नेक्स्ट। ओके, और यहां देखिए कनेक्ट टू नेटवर्क वाले ऑप्शन पे हम आ चुके हैं। अभी हमें करना क्या होगा, यहां पे डिवाइस को किसी वाईफाई से कनेक्ट करना होगा क्योंकि डिवाइस में नेट का चलना जरूरी है। तो यहां जल्दी से मैं अपने डिवाइस को किसी वाईफाई से कनेक्ट कर लेता हूं। डिवाइस हमारी कनेक्ट हो गई, ऊपर की तरफ देख सकते हैं वाईफाई का सिंबल शो कर रहा है। अब यहां से मैं कर देता हूं नेक्स्ट। अब कुछ सेकंड वेट करिए, आपको पूरी तरह कंफर्म हो जाएगा कि मेरे पास ये जो डिवाइस है Redmi K50i, ये पूरी तरह से FRP lock है यानी कि गूगल अकाउंट लॉक है। और ये देखिए दोस्तों, फाइनली ये प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ती है जब आपकी डिवाइस FRP lock होती है यानी कि गूगल अकाउंट लॉक होती है। यहाँ पे डिवाइस का FRP bypass करने के लिए आपके पास दो ऑप्शन है। सबसे पहला ऑप्शन ड्रा your pattern, यानी कि ये पैटर्न आपको ड्रॉ करना होगा। अगर आपको ये पैटर्न पता है तो आप सिंपल ये पैटर्न यहाँ पे ड्रॉ करें। अगर आपने सही पैटर्न ड्रॉ किया तो डिवाइस आपकी बहुत आसानी से unlock हो जाएगी। लेकिन दोस्तों ये पैटर्न हमें नहीं पता है। एक चीज और ध्यान दें, यहाँ पे पैटर्न का ऑप्शन है तो यहाँ पे पिन या पासवर्ड का भी ऑप्शन हो सकता है, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपने अपने डिवाइस में सिक्योरिटी के तौर पे क्या डाल रखा है। चूंकि पैटर्न का ऑप्शन है और पैटर्न हमें नहीं पता है, तो अब मैं सेकंड ऑप्शन की बात कर लेता हूं। सेकंड ऑप्शन दोस्तों नीचे की तरफ देखिए यूज गूगल अकाउंट इंस्टीट्यूट, तो आप सिंपल इस ऑप्शन पे क्लिक करें। अब कुछ सेकंड वेट करिए, यहां पे लिख के आएगा वेरीफाई your account. ये देखिए फाइनली वेरीफाई your account का ऑप्शन आ गया। ओके, तो अब दोस्तों फाइनली इस डिवाइस का FRP bypass करने के लिए आपको इसी डिवाइस का गूगल अकाउंट यहाँ पे वेरीफाई करना होगा। अगर आपको इस डिवाइस का गूगल अकाउंट पता है तो सिंपल ईमेल और फोन में एंटर कर दें, नीचे से नेक्स्ट कर दें। अगर आपने सही गूगल अकाउंट एंटर किया तो डिवाइस आपकी बहुत आसानी से unlock हो जाएगी। लेकिन अनफॉर्चुनेटली डिवाइस का गूगल अकाउंट हमको नहीं पता है। तो वीडियो को ध्यान से देखिए, आपको किसी लैपटॉप पीसी की जरूरत नहीं पड़ेगी। मेरी इस वीडियो को पूरा देखने के बाद घर बैठे बैठे बिल्कुल फ्री में आप अपने Redmi K50i या redmi के उन सारे डिवाइसेस का FRP bypass कर पाएंगे जिनका सॉफ्टवेयर MIUI 13 से अप टू डेट है। तो अब देखिए आपको करना क्या है। सबसे पहले दोस्तों आपको यहां से बिल्कुल बैक चले आना है, बिल्कुल होम स्क्रीन पे। तो आप यहां से बिल्कुल बैक चले आए, ध्यान रहे आपको बिल्कुल बैक आना है होम स्क्रीन पे। तो यहां से मैं बिल्कुल बैक चलाता हूं बिल्कुल होम स्क्रीन पे। ये देखिए मैं आ गया होम स्क्रीन पे। अब देखिए आपको करना क्या है। अब सिंपल इस एरो पे क्लिक करें और उसके बाद नेक्स्ट करें। ओके, आपको चले आना है चूज your reason वाले ऑप्शन पे। यहाँ पे ऊपर की तरफ आपको ये सर्च बॉक्स दिखेगा, आप सिंपल इस सर्च बॉक्स पे क्लिक करें तो आपके डिवाइस का कीबोर्ड ओपन हो जाएगा। कीबोर्ड में ऊपर की तरफ आपको ये सिंबल दिखता है, आप सिंपल इस सिंबल पे क्लिक करें। जैसे ही सिंबल पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए ये सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। आपको करना क्या है, बिल्कुल नीचे लास्ट ऑप्शन जो है मोर का, आप सिंपल मोर पे क्लिक करें। मोर पे क्लिक करने के बाद आपको सिंपल क्लिक करना है अबाउट पे। अबाउट पे क्लिक करने के बाद आपको क्लिक करना है दोस्तों प्राइवेसी एंड पॉलिसी पे। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों प्राइवेसी पॉलिसी ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, यहाँ पे देखिए नंबरिंग है, ये रहा फर्स्ट, उसके बाद ये रहा सेकेंड। आपको जाना है 13 पेज पे। ध्यान से सुनिए, आपको जाना है पेज नंबर 13 पे। तो यहाँ पे आप नीचे आइए, ये रहा पेज नंबर 13, यहाँ पे देखिए। ओके, अब पेज नंबर 13 पे आपको एक ईमेल एड्रेस मिलेगा, ये रहा। आप सिंपल इस ईमेल एड्रेस पे क्लिक करें। जैसे ही इस ईमेल एड्रेस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए शेयर के लिए ये सारे ऑप्शन आपको शो करेंगे। आपको करना क्या है, यहाँ पे जीमेल वाला जो ऑप्शन है इसे कंटिन्यू प्रेस करके रखना है। तो आप अपनी एक फिंगर ले जाएं और जीमेल को ऐसे प्रेस करके रखें। ऐसा करेंगे दोस्तों तो जीमेल का ऐप इन्फो आपके डिवाइस में ओपन हो जाएगा। अब देखिए आपको करना क्या है, यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है नोटिफिकेशंस का, आप नोटिफिकेशंस पे क्लिक करें। उसके बाद बिल्कुल लास्ट में आए, बिल्कुल लास्ट में एक ऑप्शन मिलेगा additional setting in the app, आप इस पे क्लिक करें। उसके बाद ऊपर की तरफ 3 डॉट है, आप इस पे क्लिक करें। उसके बाद आपको क्लिक करना हेल्प एंड फीडबैक पे, तो आप इस पे क्लिक करें। ओके, कुछ सेकंड वेट करें तो आपको ये इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब देखिए आपको करना क्या है, यहाँ पे लिखा है सर्च हेल्प, ये बॉक्स है, आप सिंपल इस बॉक्स पे क्लिक करें। यहाँ पे आपको सिंपल टाइप कर देना है डिलीट। डिस्प्ले पे आप देख सकते हैं तो बिल्कुल सेम टाइप करिएगा। तो यहाँ पे मैंने टाइप किया डिलीट। जैसे ही डिलीट टाइप करेंगे तो बिल्कुल पहला option delete disable and manage, आपको सिंपल इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करते ही दोस्तों आप देखेंगे ये इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। अब थोड़ा सा नीचे आइए तो यहाँ पे पहले नंबर पे ध्यान दीजिए, यहाँ पे लिखा है tap to go to application setting blue colour का, आप सिंपल इस पे क्लिक करें। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपके डिवाइस में बाय डिफॉल्ट जो एप्लीकेशंस की लिस्ट है, ये देखिए सारे एप्लीकेशंस की लिस्ट आपको यहाँ पे शो कर देगी। ठीक है, आपको करना क्या है, बिल्कुल ऊपर आएंगे तो यहाँ पे दूसरे नंबर पे एक एप्लीकेशन आपको मिलेगा एंड्रॉयड ऑटो, आपको सिंपल इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद ध्यान से सुनिए आपको करना क्या है, आपको इस एप्लीकेशन को डिसेबल करना है और फोर्स स्टॉप। कैसे करेंगे, यहां से आप इसे डिसेबल करिए, नीचे से डिसेबल ऐप, उसके बाद फोर्स स्टॉप करिए और लास्ट में आपको ओके कर देना है। ठीक है, ये जो एंड्रॉयड ऑटो है इसका वर्क फिनिश हो गया। अब हम बैक चलेंगे। बैक आने के बाद दूसरा एप्लीकेशन है दोस्तों एंड्रॉयड सेटअप, ये रहा, आप इस पर क्लिक करें। इस पर क्लिक करने के बाद आपको करना क्या, इस एप्लीकेशन को सिर्फ फोर्स स्टॉप करना है। तो आप यहाँ ऊपर से इसे फोर्स स्टॉप करिए, उसके बाद ओके करिए। एंड्रॉयड सेटअप इसका भी वर्क फिनिश हो गया। अब हम बैक आएंगे।
बैक आने के बाद एक और एप्लीकेशन है जिसे आपको डिसेबल और फोर्स स्टॉप करना है। तो लास्ट एप्लीकेशन है दोस्तों गूगल प्ले सर्विसेज, ये रहा, आप इस पर क्लिक करें और सेम टू सेम वही काम, डिसेबल एंड फोर्स स्टॉप। तो पहले आप डिसेबल करें, उसके बाद डिसेबल ऐप कर दें, ठीक है। ये देखिए ऑटोमेटिकली बैक आ गया, ठीक है। तो फिर से आपको गूगल प्ले सर्विसेज ओपन करना है। तो यहाँ से नीचे आइए, आपको मिलेगा गूगल प्ले सर्विसेज, ये रहा, आप इस पर क्लिक करें। और आपने इस एप्लीकेशन को डिसेबल किया था, आपको अभी इसे फोर्स स्टॉप करना है, तो आप यहाँ से इसे फोर्स स्टॉप करिए, उसके बाद ओके करिए, ठीक है। तो अब दोस्तों जो भी एप्लीकेशन आपको डिसेबल और फोर्स स्टॉप करना था वो सारे एप्लीकेशन डिसेबल और फोर्स स्टॉप हो चुके हैं। अब यहाँ से आप बैक आइए, ओके। बैक आने के बाद आपको नीचे आना है। नीचे आएंगे दोस्तों तो यहाँ पे एक एप्लीकेशन आपको मिलेगा सेटिंग्स, आप सिंपल सेटिंग्स पे क्लिक करें, ओके। सेटिंग्स के बाद यहाँ पे देखिए ओपन का ऑप्शन है, जैसे ही आप ओपन पे क्लिक करेंगे तो आपके डिवाइस की मेन सेटिंग ओपन हो जाएगी। तो आप यहाँ ओपन पे क्लिक करें और ये देखिए दोस्तों आप देख सकते हैं डिवाइस की मेन सेटिंग ओपन हो गई, ठीक है। सबसे पहले इसका MIUI version मैं आपको एक बार कंफर्म कर देता हूं, ठीक है। यहां मैं सिंपल अबाउट फोन पे क्लिक करूंगा और यहां पे ध्यान दीजिए दोस्तों, आप देख सकते हैं डिवाइस का जो MIUI version है बिल्कुल अप टू डेट है। डिवाइस हमारी MIUI 13.0.7 से अप टू डेट है, जो कि बिल्कुल लेटेस्ट है। इसीलिए दोस्तों मैंने आपको बताया कि मेरी इस वीडियो को देखने के बाद आप redmi के उन सारे डिवाइसेस का FRP bypass कर सकते हैं जिनका सॉफ्टवेयर MIUI 13 से अप टू डेट है, ओके। तो अब हम बैक आते हैं डिवाइस की मेन सेटिंग में, ओके। सेटिंग में आने के बाद देखिए आपको करना क्या है, यहाँ पे आप नीचे आइए। नीचे आएंगे दोस्तों तो यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिलेगा एडिशनल सेटिंग्स का, आप सिंपल इस पर क्लिक करें। एडिशनल सेटिंग के बाद नीचे की तरफ आपको एक ऑप्शन मिलेगा एसेसिबिलिटी का, आप इस पर क्लिक करें। एसेसिबिलिटी के बाद आपको सिंपली क्लिक करना है एसेसिबिलिटी मेन्यू पे, तो आप इस पर क्लिक करें और एसेसिबिलिटी मेन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ ऊपर की तरफ एक ऑप्शन मिलेगा एसेसिबिलिटी मेन्यू शॉर्टकट, जो कि ऑफ है, आपको इसे ऑन करना है, तो आप इसे यहाँ से इसे ऑन करिए, ओके। ऑन करने के बाद सिंपल नीचे से अलाउ कर दें और उसके बाद ओके कर दें। अब ये देखिए एसेसिबिलिटी मेन्यू शॉर्टकट ऑन हो गया और जैसे ये ऑन होगा आपको उसका सिंबल नीचे की तरफ देखने को मिलेगा। और एक चीज और, जैसे ही इस सिंबल पे आप क्लिक करेंगे तो ये देखिए ये सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिलते हैं। इस सिंबल पे आप क्लिक करेंगे तो ये देखिए ये सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिलेंगे, ओके। और अब देखिए दोस्तों आपको करना क्या है, अब सिंपली यहाँ पे डिवाइस को आपको रिबूट कर देना, ठीक है। तो आप सिंपल पावर बटन को प्रेस करें और यहां से आप सिंपल डिवाइस को रिबूट कर दें, ओके। डिवाइस हमारी रिबूट हो गई। अब कुछ सेकंड वेट करिए इसे स्टार्ट होने तक। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बता रहा हूं Redmi K50i का FRP bypass करने का सबसे इजी और बिल्कुल लेटेस्ट तरीका। एक बार फिर से रिपीट करता हूं, इस वीडियो को देखकर सिर्फ Redmi K50i ही नहीं बल्कि Redmi के उन सारे डिवाइसेस का FRP bypass कर सकते हैं जिनका सॉफ्टवेयर लेटेस्ट MIUI 13 से अप टू डेट है। आपको किसी लैपटॉप PC की जरूरत नहीं पड़ेगी। मेरी इस वीडियो को देखकर घर बैठे बैठे बिल्कुल फ्री में आप Redmi के उन सारे डिवाइसेस का FRP bypass कर पाएंगे जिनका सॉफ्टवेयर MIUI 13 से अप टू डेट है, ओके। तो डिवाइस हमारी रिबूट होकर एक्टिव हो गई। अब आपको करना क्या है, एंड्रॉयड सेटअप। तो चलिए सेटअप करते हैं। तो इसके लिए सिंपल इस एरो पे क्लिक करेंगे।
ओके, ये बॉक्स को चेक करेंगे, उसके बाद नेक्स्ट करेंगे। ओके, यहां से सिंपल स्किप this step, उसके बाद नेक्स्ट। ओके, यहां देखिए डिवाइस हमारी वाईफाई से कनेक्ट है ना, मैं सिंपल नेक्स्ट पे क्लिक कर दूंगा और कुछ सेकंड यहां वेट करिए, जस्ट अ फ्यू मोमेंट, कुछ सेकंड आपको वेट करना है। वीडियो को ध्यान से देखिएगा, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करिएगा दोस्तों। अगर आपने वीडियो को स्किप किया तो आप डिवाइस का FRP bypass नहीं कर पाएंगे, इसलिए प्लीज वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा दोस्तों, अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती है, हेल्पफुल लगती है तो प्लीज़ दोस्तों आप मुझे सपोर्ट करिए। मुझे सपोर्ट करने के लिए इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और ऐसे ही शानदार इंटरेस्टिंग वीडियोस की कंटिन्यू नोटिफिकेशन पाने के लिए जल्दी से आप हमारा YouTube channel subscribe कर लें, बगल में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस करें। और अब दोस्तों यहाँ पे आप ध्यान दीजिए, यहाँ ऊपर की तरफ ये देखिए, यहाँ पे ध्यान देंगे तो checking for update just a second और ये कंटिन्यू राउंड करेगा। यहाँ पे ध्यान दीजिए, अब चेकिंग फॉर अपडेट और ये कंटिन्यू राउंड करेगा। अब इसके आगे आपकी डिवाइस बिल्कुल भी प्रोसेस नहीं करेगी, काफी टाइम आप वेट करेंगे तो भी बिल्कुल यहाँ चेकिंग फॉर अपडेट और ये कंटिन्यू राउंड करेगा। ओके, तो अब देखिए आपको करना क्या है। अब दोस्तों वर्क शुरू होता है एसेसिबिलिटी मेन्यू शॉर्टकट का, यानी कि इसका जिसे आपने ऑन किया था। तो आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको आगे जो भी करना है वो प्रोसेस मैं आपको डिटेल में समझा देता हूं, उसके बाद प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगा, ठीक है। तो आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको यहां पे क्लिक करना होगा एसेसिबिलिटी मेन्यू शॉर्टकट पे, तो ये सारे फंक्शन आपको शो करेंगे, मैंने पहले ही दिखाया था, ठीक है। उसके बाद आप क्लिक करेंगे गूगल असिस्टेंट पे। याद रहे दोस्तों, जैसे ही गूगल असिस्टेंट पे क्लिक करेंगे तो यहां इस एरिया में आपको ब्लू कलर की सेटिंग दिखेगी। जैसे ही सेटिंग दिखेगी आपको करना क्या है, सेटिंग पे जल्दी जल्दी क्लिक करना, ऐसे जल्दी जल्दी क्लिक करना है। इससे क्या होगा, आपके डिवाइस में गूगल प्ले सर्विसेज का ऐप इन्फो ओपन हो जाएगा। और आपको याद होगा आपने गूगल प्ले सर्विसेज को डिसेबल किया था, डिसेबल किया था ना, आपको सिर्फ और सिर्फ गूगल प्ले सर्विसेज को इनेबल कर देना है। ओके, तो आपको समझ में आ गया आपको क्या करना है। अब चलिए ये चीज मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखा देता हूं। तो सबसे पहले हम क्लिक करेंगे एसेसिबिलिटी मेन्यू शॉर्टकट पे, उसके बाद गूगल असिस्टेंट पे। यहां पे दिखेगा सेटिंग, नहीं दिखा फिर से ट्राई करते हैं, एसेसिबिलिटी गूगल, यहां पे दिखेगा सेटिंग, नहीं दिखा ना, फिर से ट्राई करते हैं, एसेसिबिलिटी गूगल सेटिंग दिखेगा दोस्तों ब्लू कलर का, नहीं दिखा फिर से ट्राई करेंगे, एसेसिबिलिटी गूगल, एसेसिबिलिटी गूगल, यहां पे दिखेगा सेटिंग। जैसे ही सेटिंग दिखेगा आपको सेटिंग पे जल्दी जल्दी क्लिक करना है। ये देखिए सेटिंग दिखा ना, तो जैसे ही सेटिंग दिखेगा आपको जल्दी जल्दी उस पर क्लिक करना है, ठीक है। फिर से ट्राई करते हैं, accessibility Google, accessibility Google setting, ये देखिए सेटिंग दिखा ना, जैसे ही सेटिंग दिखेगा आपको सेटिंग पे जल्दी जल्दी क्लिक करना है। इससे क्या होगा, आपके डिवाइस में गूगल प्ले सर्विसेज का ऐप इन्फो ओपन हो जाएगा।
ओके, और ये देखिए दोस्तों फाइनली आप देख सकते हैं 6 से 7 बार मैंने ट्राई किया और फाइनली आप दोस्तों देख सकते हैं गूगल प्ले सर्विसेज का ऐप इन्फो यहाँ पे ओपन हो गया। ओके, और दोस्तों मैंने आपको बताया था कि गूगल प्ले सर्विसेज को आपको इनेबल करना है क्योंकि आपने डिसेबल किया था, तो यहाँ पे देखिए इनेबल का ऑप्शन है, आप सिंपल यहाँ इनेबल पे क्लिक कर दें। ठीक है, ये देखिए इनेबल्ड हो गया और जैसे ही इनेबल होगा ये देखिए ऑटोमेटिकली गूगल सर्विसेज का मैसेज आ जाएगा। ठीक है, तो जब गूगल सर्विसेज यहाँ पे शो कर दिया तो इसका मतलब ये हुआ कि आपके डिवाइस का FRP bypass हो चुका है। अब आपको करना क्या है, एंड्रॉयड सेटअप करना है। आपके डिवाइस का FRP bypass हो गया, लेकिन फिर भी मैं कंप्लीट सेटअप करके दिखा देता हूं। ठीक है, मोर पे क्लिक करेंगे, एक्सेप्ट करेंगे, स्किप करेंगे, ओके करेंगे, कुछ सेकंड यहां वेट करेंगे, नेक्स्ट करेंगे, वंस अगेन नेक्स्ट करेंगे, एग्री करेंगे, नेक्स्ट करेंगे, सेटअप कंप्लीट। ये एरो है, सिंपल आप इस एरो पे क्लिक कर दें। ओके, और ये देखिए दोस्तों फाइनली हमारी डिवाइस Redmi K50i इसका FRP पूरी तरह से bypass हो गया, डिवाइस हमारी पूरी तरह से unlock हो गई। तो दोस्तों ये पूरा फुल प्रोसेस है Redmi K50i का FRP bypass करने का। एक चीज और, यहाँ पे एक्सेसिबिलिटी मेन्यू शॉर्टकट ये ऑन है, इसको ऑफ करना है। आपके कमेंट्स आते हैं वो भी मैं बता देता हूं। जैसे आपने ऑन किया था सेम तरीका से ऑफ करेंगे। आपको जाना होगा डिवाइस की मेन सेटिंग में। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिलेगा एडिशनल सेटिंग्स का। उसके बाद आपको क्लिक करना है एक्सेसिबिलिटी पे। एक्सेसिबिलिटी के बाद आपको क्लिक करना है एक्सेसिबिलिटी मेन्यू पे। और यहां से देखिए दोस्तों एक्सेसिबिलिटी मेन्यू शॉर्टकट आपने ऑन किया था, आप इसे यहां से ऑफ कर दें। ये देखिए ऑफ हो गया। ओके, तो दोस्तों ये पूरा फुल प्रोसेस है Redmi K50i का FRP bypass करने का, यानी कि डिवाइस का गूगल अकाउंट लॉक रिमूव करने का। ये वीडियो आपको कैसी लगी, ये ट्रिक आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो के लास्ट में दोस्तों एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा, अगर दोस्तों मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती है, हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज दोस्तों आप मुझे सपोर्ट करिए। मुझे सपोर्ट करने के लिए इस वीडियो को आप ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और ऐसे ही शानदार इंटरेस्टिंग वीडियोस की कंटिन्यू नोटिफिकेशन पाने के लिए जल्दी से आप हमारा YouTube channel subscribe कर लें, बगल में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस करें। तो दोस्तों वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.